आपने रायता बहुत तरह का खाया होगा और आपने बहुत तरह से बनाया भी होगा। अगर आपने दही बैंगन का रायता नहीं खाया है और नहीं बनाया है तो इस वीडियो को देखिए और इसी तरह आप भी बना के खा सकते हैं, ये आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो आज हम बनाने वाले हैं दही बैंगन का रायता, जिसमें सब्जी का भी स्वाद है और रायते का भी। ये बहुत ही आसान विधि से बनकर तैयार होती है। इस रायते का स्वाद बहुत ही हटकर होता है। यह एक स्पेशल रेसिपी है और इसका स्वाद भी आपको हमेशा याद रहेगा। साथ ही बनाने में काफ़ी आसान है। अगर आपने एक बार इसे बनाकर खा लिया तो आप इसे बार-बार बना के खाएंगे। तो चलिए बनाते हैं दही बैंगन का रायता। तो उसके लिए हमने यहाँ दो बैंगन लिया है, जो ये वो गोल वाले बैंगन होते हैं उसका इस्तेमाल हम कर रहे हैं। तो इसे अच्छी तरह से धुल लेंगे और इसे स्लाइस में कट कर लेंगे। स्लाइस जो हम काटेंगे वो ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, थोड़ी मोटी रहनी चाहिए। और उसके बाद हम एक पानी का बर्तन लेंगे और उसमें नमक डालकर इस सारे बैंगन के स्लाइस को उसमें डाल देंगे ताकि बैंगन के स्लाइस काले ना पड़े। अब चलिए हम आपको मसाले दिखाते हैं जो मसाले हमने इस्तेमाल किए हैं। तो एक चम्मच हम यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट ले रहे हैं और दो चम्मच हम यहाँ पे धनिया पाउडर ले रहे हैं। अब हम लेते हैं आधा चम्मच से भी कम, माने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। तो इन मसालों से बहुत ही टेस्टी बैंगन का रायता बनकर तैयार होता है। आधा चम्मच हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर,
एक चौथाई चम्मच हम इसमें काली मिर्च डाल रहे हैं और हम इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। तो नमक हम बाद में भी इस्तेमाल करेंगे, इसलिए नमक थोड़ा आप अपने कम ही इस्तेमाल करिएगा। अब अच्छे तरह हाथों से इसे मिला देते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो ज़्यादा पानी एक साथ न डालिएगा, नहीं तो मसाले सारे गीले हो जाएंगे और फिर वो अच्छे से बैंगन के ऊपर नहीं लगेंगे। तो यहाँ पे हमारा मसाला बनकर तैयार है। अब हम बैंगन को क्या करेंगे, पानी से निकाल लेंगे और कपड़े की सहायता या कि नैपकिन की सहायता से अच्छी तरह से पोंछ लेंगे। बैंगन में पानी नहीं रहना चाहिए। तो अब बैंगन को अच्छी तरह से पोंछ लिए हैं। अब चलिए बैंगन के ऊपर मसाले लगाते हैं। तो हाथों की मदद से दोनों साइड बैंगन के ऊपर अच्छी तरह से हमको मसालों से कवर कर देना है। बहुत अच्छी तरह से आपको मसाले लगाना है। अगर आपका मसाला जो है वो हल्का गाढ़ा है तो आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं। तो बहुत अच्छी तरह से मसालों पर बैंगन लगा कर हम तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से आपको भी मसालों से बैंगन को अच्छी तरह से लपेट लेना है। तो यहाँ सारे बैंगन हमने तैयार कर लिए हैं। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो गैस पे हमने एक पैन को रख दिया था। अब उसमें डाल देते हैं दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। तो हम यहाँ सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहें तो कोई भी तेल ले सकते हैं। तेल आप ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि मसाले फिर तेल में छूट जाएंगे, इसलिए तेल कम से कम रखिएगा। तो तेल जब गर्म हो जाएगा तब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। अलट पलट कर हमें दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ध्यान रखना है कि बैगन पर लगे हुए मसाले जलने ना पाए। तो ये बैगन और दही का रायता बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और झटपट बन जाता है, इसमें कोई मेहनत नहीं लगती है। तो अब एक साइड हमारा बैगन लाल हो गया है हल्का सा, तो इसे पलट देते हैं। इसी तरह अलट पलट कर दोनों साइड से हम बैगन को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे बैगन हमारा फ्राई हो गया है और इसी तरह हम सारे बैगन को फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं, हमने सारे बैगन को फ्राई करके निकाल लिया है। अब चलिए हम यहाँ पे दही का रायता तैयार करते हैं। तो एक बाउल ले लेंगे या कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं और यहाँ पे हम अमूल वाली दही का इस्तेमाल कर रहे हैं जो बाज़ार में आसानी से मिल जाती है। अगर आपके पास घर वाली दही है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आज इसमें डालते हैं आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच से भी कम एक चौथाई चम्मच के करीब हम लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं। इन्हें बहुत ही अच्छी तरह से मिलाएंगे। आप इसमें चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे बहुत अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब इस पर हम तड़का लगाएंगे। तो गैस पे हमने एक छोटा सा पैन रख दिया, एक चम्मच तेल डालेंगे रिफाइंड का और जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच हम सरसों डालेंगे। दोनों को अच्छी तरह चटकने देंगे और ये दो हमने खड़ी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है और करी पत्ता डालेंगे और इन सबको बहुत अच्छी तरह से हमें लाल करना है और उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे कुछ देर ठंडा होने देंगे ताकि जब हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें तो जले नहीं। आप जब गरम-गरम में ही डालेंगे तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जल जाता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब सारे बैगन को हम दही में डालकर बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे चम्मच की मदद से। एकदम आसानी से आपको मिलाना है, नहीं तो बैगन टूट जाएगा।
तो ये दही बैंगन का रायता बहुत ही टेस्टी लगता है। ऊपर से डाल देते हैं तड़का और देखने में बहुत ही अच्छा दिख रहा है। जितना देखने में अच्छा दिख रहा था उतना ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो इसमें डबल मज़ा है, एक सब्जी का और एक रायता का। तो चलिए इसे देते हैं हम खाने के लिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा दही बैंगन बनकर तैयार है। बनाना बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो इसे बनाइए और खाइए। तो अगर आपको आज हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, उससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और आप हमारी वीडियो देख सकते हैं। इसी तरह प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल को देते रहिए, हमें आगे बढ़ाते रहिए और नई-नई रेसिपी देखने के लिए easy cooking with Neelu को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।